दोस्तों, आज हम आपको bevel गियर का गियर डाटा कैलकुलेट करने सिखाएँगे, जिससे आप गियर की ड्राइंग कैड सॉफ्टवेयर या किसी अन्य सॉफ्टवेयर पर बना पाएँगे। तो चलिए आइए चलते हैं GEARguruSOFT जो आपने डाउनलोड कर रखा होगा तो आपके फ़ोन में होगा, तो मैं आपको वहीं ले चलता हूँ। और यहाँ पे bevel गियर सेक्शन में आ जाइए और यहाँ पे देखिए ये कुछ यूज़र इनपुट बॉक्स है, रिजल्ट बॉक्स है। ये तो ग्रे कलर में है, ये सारे रिजल्ट बॉक्स हैं। और जो वाइट कलर में जो बॉक्स हैं ये आपका यूज़र इनपुट फीड है। लेकिन अगर फिर भी आपको लगता है कि ए, पता नहीं कहाँ पे इनपुट डालने हैं, तो आप कैलकुलेट बटन प्रेस कीजिए, तो ये आपको गाइड कर देगा कि आपको कहाँ पे यूज़र इनपुट करने हैं, भर फीड करने हैं। तो यहाँ पे देखिए तीन जो बॉक्स हैं वो रेड कलर में हो गए हैं, तो ये आपको कंपलसरी है इनपुट फीड करना। इसके बाद ही आपको डाटा ये शो करेगा। तो जैसे मैं कोई एग्जांपल ले लेता हूँ, हमारा जो पिनियन है उसमें सेवनटीन टीथ है और गियर जो है उसमें फिफ्टी टीथ है। और ये मॉड्यूल जो है ये आउटर ट्रांसवर्स मॉड्यूल है, क्योंकि इसमें एम नहीं दिया हुआ है। एम होता तो ये नॉर्मल मॉड्यूल होता है, एम टी ई है। एम टी ई और एम में कंफ्यूज मत होइए, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। जो bevel गियर होता है उसमें देखा होगा आपने, एक कोनिकल होता है, एक तरफ छोटा डाया होता है, एक तरफ बड़ा डाया होता है। तो किसी भी गियर में यदि आपको यदि आपको पीसीडी कैलकुलेट करना होता है तो आप क्या करते हैं, मॉड्यूल इनटू टीथ करते हैं। मॉड्यूल इनटू टीथ मतलब कि ये स्पर गियर का फॉर्मूला है, बट जैसे ही आप हेलिकल में जाओगे तो ट्रांसवर्स मॉड्यूल इनटू टीथ हो जाता है, बस यही अंतर है। और जैसे आपने आपको स्ट्रेट bevel गियर का पीसीडी कैलकुलेट करना है तो मॉड्यूल इनटू टीथ ही होगा। और फिर अगर स्पाइरल आपको स्पाइरल bevel गियर का पीसीडी कैलकुलेट करना है तो क्योंकि एंगल इसमें इन्वॉल्व हो गया तो ट्रांसवर्स मॉड्यूल इनटू टीथ होगा, सीधी सी बात है। तो एम टी से ट्रांसवर्स मॉड्यूल है, ठीक है। अभी इसमें आप ज़्यादा कंफ्यूज मत होना। और ई से मतलब है एंड, जिस तरफ बड़ा डायामीटर है वहाँ पे बड़े डायमीटर की तरफ आपको पीसीडी कैलकुलेट करना है, तो एम टी ई की वैल्यू फीड करना है, वहाँ पे क्या मॉड्यूल है।
तो अभी आपको मैं बता दूँ कि बहुत सारे सॉफ्टवेयर में क्या है कि मीन नॉर्मल मॉड्यूल फ़ीड किया जाता है और बहुत सारे में ये जो मैंने इसमें दिया हुआ है एम टी सेम किया जाता है। तो अगर मैं मॉड्यूल की बात करूँ तो तीन तो नॉर्मल मॉड्यूल हो गए हो गए, आउटर, मिडल और इनर। आउटर मतलब बड़ा वाला डाया, मिडिल मतलब मिडल में और इनर मतलब छोटे वाले डाया, और तीन ही ट्रांसवर्स मॉड्यूल हो गए। तो अब एम टी ई क्लियर हो गया आपको, क्लियर हो गया होगा आपको कि एम टी ई जो है वो ट्रांसवर्स मॉड्यूल है और बड़े वाले डाया की तरफ का है। चलो तो फिर इसमें आप फीड कर, मैं फीड कर रहा हूँ टेन। अब मैंने तीनों फीड कर दिए, इसमें जो रेड बॉर्डर वाला था तो अभी कैलकुलेट प्रेस करते हैं तो हमारे पास देखिए ज्योमेट्रिकल वो सारे डाटा आ गए जिससे मैं गियर ड्रॉ कर सकता हूँ। अभी कुछ डाटा नहीं आया है तो अभी जैसे आपको स्पाइरल bevel गियर डिजाइन करने हैं तो इसमें आप स्पाइरल एंगल डाल दोगे, ठीक है। अभी एक जो है फेस विड्थ ये नहीं है, ये तो स्ट्रेंथ वाइज वैसे होता है, लेकिन इसमें bevel गियर में मैक्सिमम लिमिट भी होती है कि इस लिमिट से आप बाहर नहीं जा सकते हैं। जैसे यहाँ पे फेस विड्थ देखिए, face width B max maximum, ये कैलकुलेटेड कैलकुलेट कर लिया है, ये सॉफ्टवेयर ने अपनी इंटेलिजेंसी से किया है, इसके अंदर फार्मूला फिट किया हुआ है। तो यहाँ पे 88 दिखा रहा है। जैसे मान लो आप इससे ज़्यादा फिट करने की कोशिश मैं कर रहा हूँ, जैसे 95 करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो ये वार्न कर दे रहा है, face width enter value is greater than maximum limit, मतलब ये ज़्यादा ज़्यादा वैल्यू आपने एंटर कर दिया, ये नहीं होने वाला है। जैसे आप क्लिक करोगे तो वो जो कैलकुलेटेड है वो इन्होंने अपने आप ही इसमें कैच कर लिया डाटा। तो मैं इससे कम कर लेता हूँ, 85 कर लेता हूँ, और ये बिल्कुल आपका कैलकुलेशन रेडी हो गया। इससे आप गियर ड्रॉ करके देखिए, बना के देखिए, बिल्कुल ये बनेगा और ये चलेगा भी, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तो अभी एक चीज़ और मैं आपको बताने वाला हूँ, जो नीचे ब्लू कलर के फॉन्ट में लिखा हुआ नोट्स है, इसे भी आप ज़रूर पढ़ें। Pre defined coefficient addendum dedendum and root fillet in yellow colour are based on I S five zero three seven. आप यहाँ पे देखिए येलो कलर में जो बॉक्स दिया हुआ है इसमें तीन डाटा है, addendum coefficient, dedendum coefficient, root fillet coefficient. ये तीनों जो है ये I S five zero three seven के अकॉर्डिंग दिया हुआ है।
और इसमें नीचे लिखा है user can change as per any standard rest standard rest of the data will be automatically changed. मतलब ये जो तीनों फ़ीड है ये I S five zero three seven के अकॉर्डिंग है। अगर आप किसी और स्टैंडर्ड से इसको चेंज करना चाहते हैं तो आप चेंज कर सकते हैं, बाकी डाटा ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। तो मैं आपको चेंज करके दिखाता हूँ, जैसे कि I S O के मेथड में I S O standard में कई जगह पे जैसे डिडेंडम फैक्टर जो है वो 1.25 रखा जाता है, I S में भी है। आ, आ, मैं आपको अभी ये चेंज करके दिखा रहा हूँ। ये देखिए मैंने चेंज कर दिया डिडेंडम फैक्टर, एडेंडम रहने दिया वही डिडेंडम, जैसे ग्लीसन का हो गया, क्लिंजनबर्ग का हो गया, इन सब के एडेंडम डिडेंडम फैक्टर थोड़े अलग अलग हैं, बट ये ये दांतों की बेसिक प्रोफाइल को डिनोट करता है जो एडेंडम और डिडेंडम फैक्टर होता है, रूट फिलेट रेडियस। ये जो बेसिक ज्योमेट्रिकल जो टीथ जो है उसको डिनोट करता है। तो मैं इसको प्रेस कर दिया, देखिए आपका रूट डायामीटर चेंज हो गया क्योंकि आपने डिडेंडम फैक्टर चेंज कर रखा है। जो डिडेंडम दिया हुआ है वो मॉड्यूल का 1.25 दिया हुआ है, तो उसके हिसाब से इन्होंने रूट डायामीटर चेंज कर लिया। अभी इसमें जितने भी डायामीटर है उसमें क्लियरली लिखा हुआ है वो डाया किधर का कहाँ का है। देखिए एंड की तरफ का है रूट फेस एंगल, ये जो फेस एंगल है इसे एडेंडम एंगल भी बोलते हैं, रूट एंगल ये डिडेंडम एंगल होता है। और ये जो आउटर पिच डायामीटर एंड, ये बड़े वाले जो डाया होता है उस तरफ का पिच डायामीटर है। और मीन डायामीटर ये मिडिल प्लेन पे है, मिडिल में बिल्कुल वहाँ पे पिच डाया कैलकुलेट हुआ है ये। और आउटर टिप डायामीटर मतलब आप इससे ड्रॉ करके देखिए, ये गियर की ज्योमेट्री बिल्कुल सही है। तो थैंक यू वेरी मच.